अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, बहुत ही कमाल के टोटके हैं। खजूर को नाश्ते में खाओ ताकि तुम्हारे अंदरूनी जरासीम का ख़ात्मा हो जाए। कमर दर्द के मरीज़ों के लिए आसान टोटका। कीकड़ के पत्ते जो नए निकलते हैं, इनको तोड़कर छाँव में खुश्क कर लें और इनको कूट कर पीस कर सफ़ूफ बना लें। एक चम्मच पानी के साथ लें। कमर दर्द के मरीज़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मंद है। टिश्यू पेपर में अजवाइन लपेट कर सूंघने से सिर्फ सर दर्द बल्कि शदीद सर दर्द भी भाग जाएगा। एक दरमियाने साइज़ की मूली के टुकड़े कर लें और इस पर एक लीमू छिड़क कर नमक, मिर्च, मसाला जात बग़ैर डाले निहार मुँह खा लीजिए। एक घंटे और कोई चीज़ भी मत खाएं, इंशाअल्लाह यूरिक एसिड नॉर्मल हो जाएगा। ये अमल सात दिन करना है। जो बच्चे रात सोते हुए पेशाब कर देते हैं, इन्हें एक चाय का चम्मच शहद खिलाना बहुत मुफीद है। एक केला रोज़ाना खाने से चिड़चिड़ापन ख़त्म, गुस्सा, ज़हनी दबाव ख़त्म हो जाता है। अंजीर जोड़ों के दर्द में बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। अगर जिस्म से बदबू आती है तो नहाने वाले पानी में थोड़ी सी फटकरी शामिल कर लें और फिर गुस्ल करें, इससे जिस्म की बदबू ख़त्म हो जाएगी। रोटी वाले डिब्बे में एक लौंग डाल दें और इससे रोटी नरम हो जाएगी। नाश्ते में चॉकलेट खाने से आपका चॉकलेट या चॉकलेट से बना हुआ केक खाने से आपका वज़न कम होने में मदद मिल सकती है। जल्दी सोना, जल्दी उठना देर से बुढ़ापा लाता है। अगर आपको फूड पॉइजनिंग हो जाए तो एक चम्मच प्याज का रस पीने से इंशाअल्लाह मैदा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। फास्ट फूड ग़िज़ाओं से परहेज़ करें, तंग जीन्स का इस्तेमाल ना करें, चहल कदमी ज़रूर करें, अदरक वाली चाय ज़रूर पिएं। आयरन की कमी को बढ़ाने के लिए पालक और बंद गोभी का इस्तेमाल करें। ख़वातीन में खून की कमी, ख़वातीन में अगर खून की कमी हो जाए तो इनको रोज़ाना खजूर खाने चाहिए। रात के वक्त तीन से चार खजूरें पानी में भिगो दें। सुबह निहार मुँह पानी भी पी लें और इसके बाद खजूर भी खा लें। पाँच दिन तक इस अमल को जारी रखने से खून की कमी पूरी हो जाएगी। अगर आटा गूंथते हुए थोड़ी सी हल्दी भी डाल दी जाए तो रोटी का जायका, ताज़गी आप ख़ुद महसूस करेंगे।
क्या आप जानते हैं कि हमारे जिस्म में मौजूद नमक का तेज़ाब इस कदर तेज़ होता है कि स्टील के गिलास को भी गला सकता है। मच्छर सिर्फ मादा मच्छर खून चूसते हैं। गरम खाना ठंडा कर लिया करो क्योंकि गरम खाने से बरकत नहीं होती। कमर में दर्द को गरम दूध में एक दाना डालकर पी लो, नब्बे साल तक कमर का दर्द नहीं होगा। गरम दूध में डालकर पीने से कमर का दर्द हमेशा छुटकारा मिल जाएगा। सौंफ को अगर गरम दूध में डालकर पीने से गरम दर्द, कमर का दर्द हमेशा छुटकारा मिल जाएगा। मर्दाना ताकत बढ़ाने वाली चीज़ें, नीम गरम दूध में अंजीर डालकर पीना, तीन से चार दाना खजूर खाना, भुने हुए चने रोज़ाना आधा किलो खाना, दही रोज़ाना सुबह सवेरे खाना, बकरियों की हड्डियों का सफ़ेद गोदा पकाकर खाना, बकरे की कलेजी को भून कर खाना, भैंस का दूध पीना, सुबह निहार मुँह कच्चे अंडे खाना, शहद में बड़ी इलायची डालकर खाना, अदरक का एक टुकड़ा खाना। अगर किसी को दायमी कब्ज़ की शिकायत हो तो वो अद्वियात को ख़त्म करके सिर्फ अमरूद खाने शुरू कर दे, दायमी कब्ज़ से निजात मिल जाएगी। एक अमरूद पर थोड़ी सी अजवाइन लगाकर खाएं, आंखों के आगे अंधेरा आना, सर का घूमना, ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए केले खाएं। पपीते के बीज पेट के कीड़ों को ख़त्म करते हैं। लीमू के छिलकों को ज़ाया ना करें। लीमू के छिलकों को जमा कर लें और फिर इसको वॉशिंग मशीन में डाल दें और साथ ही थोड़ा सा पानी भी वॉशिंग मशीन में डालकर वॉशिंग मशीन चला दें। इसके अंदर जमा हुआ मैल निकल जाएगा। नाखूनों को टूटने से बचाने के लिए लहसुन के एक जवे को छील कर रोज़ाना नाखून पर रगड़ें, नाखून नहीं टूटेंगे। अगर कमीज़ धुलने के बाद भी कॉलर अच्छी तरह साफ़ नहीं होता तो कमीज़ को धोने से 10 मिनट पहले कॉलर पर शैम्पू लगा दिया करें। अगर दूध की तरह सफ़ेद दांत चाहते हैं तो माल्टे के छिलके पर नमक, काला नमक लगाकर पाँच मिनट तक मुसलसल यूज़ करें। चार पाँच दिन के बाद आपके दांत दूध की तरह सफ़ेद नज़र आएंगे। हाथों में पिलाहट का होना जिस्म में आयरन की कमी को वाज़ेह करता है। ऐसे में केलों का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और केलों का इस्तेमाल करें। अगर दांत टेढ़े आ गए हैं तो रोज़ाना दांतों पर मिसवाक किया करें, दांत सीधे हो जाएंगे। अगर दांत टूट गया है तो कच्चे टमाटर का रस दांत की टूटी हुई जगह पर लगाने से दांत दोबारा जल्दी आता है। अगर बंदा पैदल चलने से पहले आधा गिलास नीम गर्म पानी पी ले तो ज़िंदगी में कभी भी कमज़ोर नहीं होगा। सोने से पहले नीम गर्म पानी पीना गुर्दों को साफ़ कर देता है। गुर्दों में होने वाला दर्द और बार बार बनने वाली पथरी के लिए एक गिलास पानी में एक चम्मच पिसा हुआ ज़ीरा, एक लीमू का रस शामिल करें। इस जूस को दिन में दो बार पिएं। उम्मीद करती हूँ आज की ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा फ्रेंड्स, मुझे दुआ में याद रखिएगा। इसी तरह की न्यू इन्फॉर्मेशंस और अच्छे अच्छे टोटके आपके साथ शेयर करती रहूँगी। खुदा हाफिज़।